दोस्तों, हमारी रसोई में हमेशा मौजूद रहने वाले मसाले हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। उनमें से ही एक चीज़ है सौंफ। सौंफ के बारे में आयुर्वेद में बहुत कुछ लिखा हुआ है, बहुत सारे फायदे सौंफ के लिखे हुए हैं, वही आज मैं आपको बताने वाला हूँ। मॉडर्न मेडिकल साइंस ने भी सौंफ के इन बहुत सारे फायदों को माना है। तो आज हम ये जानेंगे कि सौंफ में कौन कौन सी चीज़ें होती है, वो हमें क्या क्या फ़ायदे करती है, कौन कौन सी बीमारियों को सौंफ ठीक करती है, ये भी सारी बातें जो आयुर्वेद में बताई है वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ, आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये सारी बातें हम डिटेल में जानेंगे। और सौंफ के ये सारे फायदे उठाने के लिए आपको सौंफ को कैसे लेना है, कितनी बार लेना है, ये सारी चीजें भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले इसके फायदे हम देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले तो मैग्नीज सबसे ज्यादा होता है। मैग्नीज क्या करता है, आपकी जो शुगर को control करता है। बॉडी में इनके शुगर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, 300, 400, 500 तक शुगर पहुंच जाती है और वो control नहीं होती है। तो ये मैग्नीज इसके अंदर होता है जो कि शुगर को बॉडी में control कर लेता है। तो अगर आप इसको लेते हैं तो शुगर control हो जाती है। बोन्स के लिए, हमारी हड्डियों के लिए और मांसपेशियों के लिए मैग्नीज बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। तो जिनकी हड्डियां कमजोर हैं, मांसपेशियां कमजोर हैं, वो अगर सौंफ लेते हैं तो उनकी मैग्नीज की कमी पूरी हो जाती है, जिससे कि हड्डियां और मांसपेशियां उनकी ताकत हो जाती है। ब्रेन की हेल्थ के लिए भी, ब्रेन की नर्व्स के लिए भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, ब्रेन को इससे ताकत मिलती है। दूसरी चीज़ जो इसके अंदर होती है वो है आयरन। आयरन की कमी से आप सब जानते हैं कि हमें खून की कमी हो जाती है। खून की कमी से चक्कर आने लग जाते हैं, सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है, शरीर पीला पड़ जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं सौंफ के प्रयोग से आयरन की कमी पूरी होने से ठीक हो जाती हैं। फाइबर इसके अंदर खूब होता है। फाइबर हमारी बॉडी में क्या करता है, जो हमारी आंतों में जब खाना पचता है तो फाइबर की वजह से ही वो आगे बढ़ता है। अगर फाइबर की कमी हो तो आंतों में खाना आगे नहीं बढ़ता है और उससे हमको कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, अपच की बीमारी हो जाती है और पेट की कई तकलीफें हो जाती हैं। तो हमारा जो मल है उसको ये सॉफ्ट बनाता है और आसानी से बाहर निकाल देता है, जिससे पेट की सारी बीमारियां खत्म हो जाती हैं। बॉल मूवमेंट को सही करता है, आंतों को साफ कर देता है एकदम, हमारी आंतों को बिल्कुल साफ करके नए जैसा साफ कर देता है, क्लीन कर देता है। अगली जो चीज़ इसके अंदर होती है वो है प्रोटीन। प्रोटीन इसके अंदर बहुत होता है। प्रोटीन क्या करता है, प्रोटीन हमारे जितने भी चीज़ें हमारे टिश्यूज बने हुए हैं, पूरी बॉडी जिनसे बनी हुई है, तो वो हमारी बॉडी का बिल्डिंग ब्लॉक कहलाता है प्रोटीन। तो ये सौंफ के अंदर प्रोटीन बहुत अच्छी मात्रा में होता है, हमारे टिश्यूज को बनाता है। स्वेलिंग आपने देखा होगा आजकल बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आने लग जाती है कई जगह, बीपी जिनको रहता है उनको भी स्वेलिंग आ जाती है बॉडी में, या किसी और वजह से भी स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है। तो सूजन को भी ये प्रोटीन अगर कम होता है तो सूजन आती है, ये प्रोटीन की कमी पूरी करती है सौंफ, जिससे कि हमारे शरीर में आने वाली सूजन खत्म हो जाती है। एनर्जी, एनर्जी बहुत देता है प्रोटीन, हमको एनर्जी में बदल जाता है और हमको एनर्जी देता है। तो ये सौंफ खाने से हमको एनर्जी यानी ताकत भी मिलती है। अगली जो चीज़ इसके अंदर होती है, कैल्शियम बहुत होता है। कैल्शियम मैंने पहले भी बताया था वीडियो में, कैल्शियम जो होता है हमारी बोन्स के लिए और मसल्स के लिए, हड्डियों के लिए, मसल्स के लिए, दोनों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है उनके फंक्शन के लिए, ताकि हमारी जो जैसे हम इसको मोड़ते हैं, करते हैं, तो इन सब के लिए हमारे कैल्शियम बहुत ज़रूरी होता है मसल्स के लिए, वरना इनको मोड़ने में दिक्कत आती है, मूव करने में दिक्कत आती है। तो सौंफ लेते हैं तो कैल्शियम की कमी भी पूरी होती है और हमारी हड्डियां और मांसपेशियां सही हो जाती हैं। नर्व्स जो कि तंत्रिका तंत्र होता है हमारा, ब्रेन से मैसेज हमारी पूरी बॉडी में पहुंचाता है, उसको भी ये सही करती है, ताकि हमारे सारी बॉडी के सारे ऑर्गन, चाहे वो बाहर के हों चाहे अंदर के हों, वो ठीक से काम करते रहते हैं। दांतों के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी होता है, दांत कमज़ोर नहीं होते, इससे दांत खोखले नहीं होते, जल्दी टूटते नहीं हैं। तो सौंफ में कैल्शियम बहुत होता है, हमारे दांतों को मजबूत बनाता है। हार्ट बीट के लिए भी आपने शायद नहीं सुना होगा कभी, लेकिन कैल्शियम हार्ट बीट के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये सौंफ खाने से हमारी हार्ट बीट भी सही रहती है, हार्ट सही तरीके से काम करता रहता है। जिंक इसके अंदर खूब होता है। जिंक क्या करता है, हमारी मेमोरी को बढ़ाता है, याददाश्त कम हो जाती है। आजकल तो कम उम्र में होने लगी है, पहले तो बड़ी उम्र में होती थी, आजकल कम उम्र में ही मेमोरी कम होने लग जाती है। पढ़ने वाले बच्चे हैं उनकी मेमोरी कम होने लग जाती है। तो जिंक जो है वो मेमोरी बढ़ाता है। जिंक हमारी इम्यूनिटी को बहुत अच्छा कर देता है। थायराइड की जिनको समस्या रहती है, फीमेल्स में ज़्यादा करके रहती है थायराइड की समस्या, तो थायराइड की प्रॉब्लम को भी ये ठीक कर देता है। और हमारे शरीर में कोई घाव हो जाते हैं तो घावों को जल्दी से हील करता है जिंक, जो कि सौंफ में बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए सौंफ खाने से हमारे जो घाव हो जाते हैं वो जल्दी से हील हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए भी सौंफ बहुत अच्छी है, क्योंकि पेट को सही रखती है और गर्भस्थ जो शिशु होता है उसको भी ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। अब हम ये बात करते हैं कि सौंफ कौन कौन सी बीमारियों को ठीक करती है। पेट से रिलेटेड जितनी भी बीमारियां होती हैं, चाहे वो गैस हो, एसिडिटी हो, इंडाइजेशन यानी कि अपच हो, कॉन्स्टिपेशन हो, और भी कोई समस्या हो, पेट की सारी बीमारियों को सौंफ बिल्कुल ठीक कर देती है, क्योंकि सौंफ जो है वो खाने को अच्छी तरह से पचा देती है और खाना पचने से ये गैस, एसिडिटी, खाना नहीं पचने की समस्या और कब्ज की समस्या, पेट साफ नहीं होने की समस्या, ये सारी समस्याएं जड़ से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती हैं। आई साइट, हमारी जो आई साइट होती है, आंखों की रोशनी होती है, उसको बढ़ाती है। आपने देखा होगा बचपन में ही आजकल आंखों की रोशनी कमज़ोर होने लग गई है, बच्चों को बचपन में चश्मा लग जाता है, बड़ों के तो कहना ही क्या, नंबर बढ़ता जाता है धीरे धीरे। तो सौंफ के यूज से आई साइट हमारी बढ़ती है। तीसरी चीज़ जो है हार्ट। हार्ट के लिए मैंने अभी बताया था कि ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल को ये कम कर देती है। सीधी सी बात है, खाना पचाने के सिस्टम को ये सही करती है और उससे हमारा जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल है वो नॉर्मल आ जाता है। बहुत से लोगों का कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता है, तो ऐसे में अगर आप सौंफ का यूज़ करते हैं तो ये कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल लेवल पर ले आती है और जिससे कि हार्ट भी आपका सही से काम करता है, हार्ट पे जोर नहीं पड़ता और हार्ट मजबूत बना रहता है।
अगली चीज़ है यूरिन की प्रॉब्लम्स। यूरिन की प्रॉब्लम्स में यूरिन में जलन होती है, पेशाब करते समय जलन होती है या कोई यूरिन इन्फेक्शन होता है। फीमेल्स में तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम होती है यूरिन इन्फेक्शन की, मेल्स में भी बहुत होती है। तो यूरिन में चाहे बर्निंग हो, चाहे इन्फेक्शन हो या और भी कोई यूरिन की प्रॉब्लम होती है, पेशाब की सारी प्रॉब्लम्स को ये सौंफ बिल्कुल ठीक कर देती है। आर्थराइटिस, गठिया जो होता है, जोड़ों में जो दर्द हो जाता है, जॉइंट पेन हो जाता है, बॉडी में पेन रहते हैं, सारे तरह के दर्द को ये सौंफ अकेली ही ठीक कर देती है। स्ट्रेस जिन लोगों को होता है, डिप्रेशन में आ जाते हैं लोग, आजकल तो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन बढ़ गया है लोगों में, माइंड में हमेशा कंफ्यूजन बना रहता है, पढ़ते हैं तो याद नहीं होता है, स्ट्रेस रहता है, तो स्ट्रेस को ये कम कर देता है। नींद नहीं आने की बीमारी, स्लीपलेसनेस, स्ट्रेस की वजह से भी जो नींद नहीं आती है या किसी भी और वजह से नींद नहीं आने की समस्या हो जाती है, रात भर बैठे रहते हैं और सुबह फ्रेश नहीं लगता है, फिर उसकी वजह से पूरा दिन अगला खराब जाता है, तो ये नींद नहीं आने की समस्या को भी सौंफ पूरी तरह से ठीक कर देती है। वीक मेमोरी हमारे ब्रेन की ताकत को बढ़ाती है, हमारे जो दिमाग की नसें हैं उनको ये भरपूर ताकत देती है, जिससे कि हमारा ब्रेन सही से काम करता है, उसकी याद रखने की ताकत बढ़ जाती है। पीरियड्स प्रॉब्लम जो फीमेल्स में बहुत ज़्यादा होती है, पीरियड्स के टाइम पेन भी होता है, रेगुलर पीरियड्स भी होते हैं, ये सारी समस्याएं जो होती हैं पीरियड्स से रिलेटेड, उनको भी ये सौंफ बिल्कुल ठीक कर देती है। तो इसको यूज़ कैसे करना है जिससे कि ये सारे फायदे आपको मिलेंगे, वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही आसान तरीका है। इसके लिए आपको एक चम्मच सौंफ लेनी है केवल, और उसको रात को एक गिलास पानी में डाल करके भिगो देना है। पानी नॉर्मल टेम्परेचर का लेना है, कोई ठंडा गर्म का कोई चक्कर नहीं है। बस आप एक गिलास पानी लीजिए, उसमें एक चम्मच सौंफ डाल करके उसको रात भर और थोड़ा सा ढक के उसको रख दीजिए। रात भर में वो पानी आपका सौंफ का बन जाएगा। सुबह आप उस पानी को छान लीजिए उसको एक बार, और फिर उस पानी को आप पी लीजिए। सुबह खाली पेट इस पानी को आपको पी लेना है, और जो सौंफ आपने छानी है उस सौंफ को आप चबा चबा करके खा लीजिए। बस इतना सा आसान सा ये प्रयोग है इसको करने का। पंद्रह दिन आपको इसको लेना है। पंद्रह दिन में आप देखेंगे कि आपकी बहुत सारी बीमारियां जो है ठीक हो जाएंगी, आपकी बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स बिल्कुल आपको ठीक हो जाएंगी, आपको बहुत अच्छा महसूस होने लग जाएगा, एकदम हेल्दी हो जाएंगे। सौंफ इतनी कमाल की चीज़ है, हमारी रसोई में हमेशा रखी हुई होती है, लेकिन हम उसका यूज़ नहीं जानते, इसलिए हम इन बीमारियों से जूझते रहते हैं। आप इस तरह से सौंफ का यूज़ कीजिए, आपकी ये सारी बीमारियां खत्म हो जाएंगी और आप बिल्कुल हेल्दी जीवन जी सकेंगे। तो दोस्तों, सौंफ के जबरदस्त फायदे देने वाला ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।